लाश के छह टुकड़े कर कर दस फीट गहरे गड्ढे में दफनाने वाला गुलामुद्दीन आखिरकार मुंबई से जोधपुर पुलिस के हत्थे चढ़ ही गया। जोधपुर में ब्यूटिशियन अनीता चौधरी हत्याकांड के आठ दिन के बाद मुख्य आरोपी गुलामुद्दीन फारूकी को मुंबई से पकड़ लिया गया। शुक्रवार रात पुलिस उसे जोधपुर लेकर आई। गुलामुद्दीन नेपाल भागने की फिराक में था। वो जब भी मोबाइल का इस्तेमाल कर रहा था तो कुछ ही देर में उस फोन को बंद कर दिया करता था। इसी वजह से पुलिस को उसकी लोकेशन सही तरीके से मिल नहीं पा रही थी। पिछले पाँच दिन से एडिशनल डीसीपी निशांत भारद्वाज की टीम इस शख्स की तलाश में लगी हुई थी। वो चार दिन से, यानी कि गुलामुद्दीन चार दिन से अपनी लोकेशन बार बार बदलकर पुलिस को चकमा दे रहा था। इस पूरे मामले पर जो डीसीपी हैं राजश्री राज, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि हत्याकांड के बाद से पुलिस गुलामुद्दीन का पीछा कर रही थी। गुलामुद्दीन काफ़ी शातिर अपराधी है। उसके खिलाफ पहले से जहर खुरानी समेत कई आपराधिक मामले उसके नाम पर दर्ज हैं और ऐसे में वो काफ़ी शातिराना तरीके से बचने की कोशिश कर रहा था। पुलिस ने गुलामुद्दीन को पकड़ने के लिए सीसीटीवी फुटेजेस का सहारा लिया। पुलिस हत्याकांड के बाद से तकरीबन 500 से ज़्यादा सीसीटीवी फुटेज खंगाल चुकी है और इसी इन्हीं फुटेज के जरिए पुलिस जो है गुलामुद्दीन तक पहुंच भी पाई। डीसीपी राजश्री राज ने यह भी बताया कि गुलामुद्दीन मुंबई से भी फरार होने की फिराक में था। उसने प्लान बना लिया था कि मुंबई से भागकर वो कहीं और जाएगा। पुलिस ने बताया कि गुलामुद्दीन नेपाल जाने की पूरी तरीके से तैयारी कर चुका था। पुलिस को उसके पास से भारत से फरार होने के कई सुराग भी मिले हैं। इतना ही नहीं, डीसीपी ने बताया कि अनीता मर्डर केस की जो अब जांच है वो एडीसीपी लेवल के अधिकारी करेंगे। इस मामले में हत्याकांड और शव मिलने के बाद से कई तरह की बातें भी सामने आ रही थी। इधर गुलामुद्दीन के गिरफ्तार होने के बाद से पुलिस ने एक बार फिर से कई और लोगों को भी इस मामले में हिरासत में लिया है और बताया जा रहा है कि अनीता मर्डर के बाद से गंगाना निवासी गुलामुद्दीन जो है अंडरग्राउंड हो गया था, वो छिपता फिर रहा था। कुछ फोन लोकेशन के आधार पर ही जोधपुर वेस्ट के एडिशनल डीसीपी निशांत भारद्वाज के नेतृत्व में एक टीम बनाई गई। मुंबई वेस्ट के ज्वाइंट कमिश्नर सत्यनारायण चौधरी के निर्देशन में टीम ने गुलामुद्दीन को एक घर से गिरफ्तार करके जोधपुर पुलिस के हवाले किया। वैसे बताया जा रहा है कि जोधपुर पुलिस को मुंबई के एक सीसीटीवी फुटेज से गुलामुद्दीन का सुराग मिला था। इतना ही नहीं, अनीता की हत्या के बाद से पुलिस के सामने कई सवाल थे जो चुनौती बने हुए थे और अब जब से गुलाब गुलामुद्दीन को पुलिस ने जब से गिरफ्तार किया है तो उम्मीद है कि पुलिस उन सारे सवालों के जवाब सबसे पहले गुलामुद्दीन से पता करेगी। मसलन अनीता की हत्या क्यों की थी, इस अनीता हत्याकांड में गुलामुद्दीन के साथ कौन और लोग शामिल थे या नहीं, या इस पूरे हत्याकांड को उसने अकेले ही अंजाम दिया। क्या गुलामुद्दीन ने अनीता की हत्या करके शव अपने घर में ही काटा था?
अनीता की हत्या लूट के लिए हुई, प्रॉपर्टी के लिए हुई या फिर ब्लैकमेलिंग की वजह से हुई, ये भी एक सवाल है जिसका पुलिस जो है पता लगाने की कोशिश करेगी गुलामुद्दीन से। इतना ही नहीं, एक सवाल और है जो पुलिस पता लगाएगी, क्योंकि इस केस में एक नाम और आया था, वो था तैयब अंसारी का। तो पुलिस पता करेगी कि प्रॉपर्टी डीलर तैयब अंसारी का इस हत्याकांड से क्या नाता है और अनीता जो बैग लेकर ब्यूटी पार्लर से निकली थी जिस वारदात वाले दिन, वो इस वक्त कहाँ है और अनीता के कपड़े कहाँ बदले गए थे। इतना ही नहीं, आपको बताऊँ कि गुलामुद्दीन को जोधपुर से फरार करने और फरारी काटने में सबसे बड़ा जो हाथ था किसका था ये भी पता लगाएगी, उसकी मदद कौन कर रहा था, क्योंकि अगर वो इतने दिन तक फरार रहा और ऐसे प्लानिंग के तहत फरार था तो अकेले वो नहीं कर पा रहा होगा, जाहिर है किसी न किसी ने उसकी मदद करी होगी, तो उसका मददगार कौन था। आपको बता दूं कि जोधपुर ब्यूटिशियन मर्डर केस का मुख्य आरोपी गुलामुद्दीन के पास से गफ्फार नाम की फर्जी आईडी भी मिली है। पुलिस उसे मुंबई से गिरफ्तार करके 8 नवंबर की रात को जोधपुर लाई है, उससे और पूछताछ की जा रही है। शुक्रवार रात जोधपुर डीसीपी वेस्ट राजश्री राज वर्मा ने यह भी बताया था कि गुलामुद्दीन वारदात के बाद अहमदाबाद होते हुए मुंबई भाग गया था। इरादा था बिहार की ट्रेन पकड़कर नेपाल के रास्ते देश छोड़ने का। पुलिस को उसकी लोकेशन आखिरी बार जब फ़ोन ऑन हुआ था तो मुंबई मिली थी, लेकिन वहां से फ़ोन दोबारा ऑन हुआ नहीं। इसके बाद मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर जैसे ही उसके फ़ोन को ऑन किया गया तो पुलिस टीम ने उसे दबोचने दौड़ी। स्टेशन पर पुलिस को देखकर यह वहां से भाग निकला, लेकिन सीआई शफीक खान ने बाइक से इस शख्स का पीछा किया गुलामुद्दीन का और उसे दबोच लिया। इतना ही नहीं, डीसीपी वेस्ट राजश्री राजवर्मा ने यह भी बताया कि गुलामुद्दीन ने अपना नाम बदलकर गफ्फार रख लिया था ताकि किसी को पता ना चले कि इसका नाम गुलामुद्दीन है। तलाशी में उसके पास गफ्फार नाम का फर्जी आईडी कार्ड तो मिला ही है, साथ ही हत्याकांड की जांच के दौरान पुलिस का कॉल आया तो वो जोधपुर से बस पकड़कर अहमदाबाद गुजरात भाग गया था, जब पुलिस पहली बार इसके पास पुलिस की कॉल पहुंची थी। डीसीपी वेस्ट राजश्री राजवर्मा ने हत्या के कारणों को लेकर हालांकि अभी पूरी तरीके से उन्होंने मीडिया से बात करते हुए जवाब नहीं दिया। उन्होंने यही कहा कि अभी जांच चल रही है, हम उस मामले हत्या से रिलेटेड जो वजह है उसके ऊपर हम आपको नहीं बता सकते। उन्होंने बताया कि उसके बैग से मुंबई से बिहार जाने का ट्रेन टिकट भी मिला था, वो नेपाल के रास्ते देश से फरार होने की फिराक में था। डीसीपी वेस्ट ने बताया कि अनीता 26 अक्टूबर को सर, सरदारपुरा से ऑटो में बैठकर गंगाना इलाके में स्थित गुलामुद्दीन के घर गई थी। ऑटो ड्राइवर से पुलिस ने गुलामुद्दीन के घर का जब पता लगाया, इसके बाद पुलिस ने गुलामुद्दीन को कॉल किया था कि पता करने के लिए कि अनीता तुम्हारे पास आई थी, तुम्हारे घर आई थी, तुम्हें कुछ पता है। तो जब कॉल आई पुलिस की तो वो घबरा गया था और जोधपुर रेलवे स्टेशन से बैग खरीद कर जैन ट्रेवल्स की बस में बैठकर अहमदाबाद चला गया। इतने ही नहीं, अहमदाबाद से ट्रेन से मुंबई पहुंचा और अगल बगल लॉज में ठहरकर दिन बिताए। वहां उसने हर जगह गफ्फार नाम की अपनी नकली आईडी दी थी। सात इसके बाद सात नवंबर को वो वो ट्रेन से बिहार जाने वाला था, मगर छः और सात नवंबर की रात ही वो मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर सोया ताकि किसी को शक ना हो, किसी को पता ना चले और रेलवे स्टेशन से ही फरार हो जाए।
गुलामुद्दीन ने अपना मोबाइल जोधपुर एमडी हॉस्पिटल की पार्किंग में अपनी स्कूटी में ही छोड़ दिया था। जो फ़ोन वो जोधपुर में इस्तेमाल कर रहा था पुराना, उसे वहीं पर छोड़ दिया था। वो दूसरे मोबाइल का इस्तेमाल कर रहा था। उसके नंबर, उसका जो नंबर था वो पुलिस के हाथ किसी तरीके से लगा था, क्योंकि कई और लोगों को पुलिस ने इस मामले में हिरासत में लिया है। वो मोबाइल को कुछ मिनट के लिए अपना ऑन कर रहा था। एक बार ऑन करने पर पुलिस को उसकी जो पहली बार लोकेशन पता चली थी उस वक्त तो अहमदाबाद पता चली थी, लेकिन जानकारी हुई कि जब उसने दोबारा अपना फ़ोन ऑन किया तो उसकी लोकेशन मुंबई थी। इसके बाद उसने अपना वो वाला फ़ोन दोबारा ऑन ही नहीं किया। पुलिस को उसकी अगली लोकेशन का कुछ पता नहीं चल पा रहा था। ऐसे में लास्ट लोकेशन के आधार पर सीसीटीवी कैमरा खंगालना शुरू किया गया और 7 नवंबर को बिहार की टिकट लेने के बाद मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर गुलामुद्दीन ने मोबाइल अपना ऑन किया और लोकेशन ट्रेस होते ही पुलिस की जो टीम थी, यानी कि ADCP Nishant Bhardwaj, CI Mohammad Shafiq Khan, CI Shakeel Ahmad और मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन की तरफ जो है ये लोग दौड़ पड़े। स्टेशन के कोने कोने को, चप्पे चप्पे को इन्होंने अच्छी तरीके से खंगाला, देखा, पता किया और गुलामुद्दीन की तलाश शुरू हुई। पुलिस टीम को स्टेशन पर देख गुलामुद्दीन घबरा गया और इसने वहां से भाग निकलने की कोशिश करी। जैसे ही वहां से भाग निकलने की कोशिश कर रहा था तो जो सीआई मोहम्मद शफीक खान थे उस उनको उनकी नज़र इस पर पड़ी। उन्होंने बाइक से इसका पीछा किया और कुछ ही मिनट में इसे दबोच लिया। पुलिस ने गुलामुद्दीन की पत्नी आबेदा परवीन से पूछताछ के लिए छः दिन की रिमांड पर उसे मांगी है और शनिवार को आबिदा और गुलामुद्दीन को आम जो है पुलिस, माफ़ कीजिएगा, इसके बाद रिमांड मिलने के बाद आप जो पत्नी है गुलामुद्दीन की आबिदा, उसे और गुलामुद्दीन को आमने सामने बिठाकर पूछताछ होगी। आपको बता दूं कि इस पूरे हत्याकांड को तकरीबन 10 दिन का वक्त हो चुका है, मगर अभी तक अनीता चौधरी का अंतिम संस्कार नहीं हुआ है। परिजनों और समाज के लोग गिरफ्तारी की मांग पर तेजा मंदिर में धरने पर बैठे थे। शुक्रवार सुबह गुलामुद्दीन की गिरफ्तारी की जानकारी मिलते ही अनीता का अनीता के जो पति हैं मनमोहन और उनका जो उनके जो बेटे हैं वो धरना स्थल से चले गए थे। इससे पहले सरदारपुरा पुलिस ने अनीता के परिजनों को छठी बार तेजा मंदिर में सफीना नोटिस दिया था, लेकिन परिजनों ने ना तो पोस्टमार्टम करवाया और ना ही आगे की कार्रवाई में कोई मदद करी, ऐसा पुलिस का कहना है और मीडिया रिपोर्ट्स में भी कई ऐसा कहा जा रहा है। इसके आपको बताऊं कि पुलिस अनीता के शव को उठवाने के माम, उठवाने के मामले में राजस्थान शव का सम्मान विधेयक 2023 के तहत सख्ती कर सकती है। इतने ही नहीं, जोधपुर पुलिस ने शनिवार को कूड़ी के सरकारी हॉस्पिटल में गुलामुद्दीन का मेडिकल चेकअप भी करवाया। इसके बाद उसे महिला थाना पश्चिम ले जाया गया, उससे वहां पर पूछताछ की गई। ये पूछताछ शुक्रवार रात से जारी है और इस पूरे मामले पे आरोपी को मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा। पुलिस का इस पूरे मामले पर कहना है कि मजिस्ट्रेट से आरोपी की रिमांड मांगी जाएगी। अनीता का जो शव है वो मिलने के बाद 31 अक्टूबर से ही पुलिस उनके जो अनीता के परिजन हैं, रिश्तेदार हैं, उनसे शव का पोस्टमार्टम करवाने और उसे उठाने के संबंध में बात कर रही है। लेकिन परिजन शव ना तो ले रहे हैं कब्जे में अपने और ना ही उसका कोई पोस्टमार्टम रिपोर्ट या जांच में ऐसी कोई मदद कर रहे हैं, मीडिया रिपोर्ट्स में ऐसा कहा जा रहा है। इतने ही नहीं, शुक्रवार को भी पुलिस ने परिजनों से इस संबंध में बात की थी। पुलिस ने यह भी बताया कि गुलामुद्दीन की आपराधिक हिस्ट्री खंगाली जा रही है। वो बदमाश प्रवृत्ति का इंसान है। उसने लूट के इरादे से पहले भी कई लोगों को जहर देकर कई सारी वारदातों को अंजाम दिया है। उसके खिलाफ अलग-अलग थानों में कई सारे केस दर्ज हैं। लेकिन अगर बात करें कि कैसे गुलामुद्दीन ने अनीता मर्डर केस को अंजाम दिया, तो अभी तक की खबरों के मुताबिक जोधपुर गंगाना मोहल्ले में वो घर है जहां इस पूरे कत्ल को अंजाम दिया गया। उस घर का मालिक का नाम है गुलामुद्दीन, जिसको पुलिस ने मुंबई से गिरफ्तार किया है। तेईस अक्टूबर को गुलामुद्दीन ने अचानक जेसीबी मशीन बुलवाई और अपने घर के ठीक बाहर एक बहुत बड़ा दस फीट का गहरा गड्ढा खुदवाया। पूरे मोहल्ले ने जेसीबी मशीन से उस गड्ढे को खुदते हुए देखा भी, लेकिन किसी को कानों कान ये पता ही नहीं लगा कि गुलामुद्दीन उस गड्ढे को आखिर क्यों खुलवा रहा है। इसके बाद अनीता के कत्ल की वारदात जो है सबको पता चली। दरअसल गड्ढा खुदवाने के तीन दिन के बाद उसी गड्ढे में अनीता को दफना दिया गया, उसका कत्ल करने के बाद, उसके जिस्म के छह टुकड़े करने के बाद। अनीता चौधरी जो है गड्ढा खुदने के तीन दिन के बाद अचानक गायब हो गई थी। अनीता चौधरी को आखिरी बार उसको ब्यूटी पार्लर से निकलकर एक ऑटो रिक्शा में बैठते हुए देखा था। छब्बीस अक्टूबर को वो ब्यूटी पार्लर आती हैं और उसके बाद वहां से गायब हो जाती हैं। गड्ढा खुदे हुए आठ दिन हो चुके थे। इन आठ दिनों में गड्ढे को भर भी दिया गया और उधर अनीता चौधरी को गायब हुए भी, भी पाँच दिन हो चुके थे, मगर अनीता का कोई भी सुराग नहीं मिल रहा था। इसके बाद पुलिस ने उस जो उनका ब्यूटी पार्लर है उसके आसपास लगे सीसीटीवी फुटेज खंगाले तो एक सीसीटीवी फुटेज में दिखा कि अनीता एक ऑटो रिक्शा में बैठ रही हैं। पुलिस ने उस ऑटो रिक्शा ड्राइवर की और उस ऑटो की जानकारी निकाली तो उस ऑटो ड्राइवर ने पुलिस को बताया कि उसने अनीता चौधरी को गंगाना के एक घर के बाहर छोड़ा था। अब जब पुलिस ने तफ्तीश करी और अनीता के परिजनों से पता किया कि आखिर गंगाना में आपको कोई जानने वाला रहता है या नहीं, तो पता चला कि अनीता की दुकान के सामने ही एक और दुकान है जहां जो गुलामुद्दीन की है और गुलामुद्दीन जो है गंगाना में रहता है। पुलिस ने इसके बाद गुलामुद्दीन को फ़ोन किया। जैसे गुलामुद्दीन के पास पुलिस का फ़ोन पहुंचा तो गुलामुद्दीन घबरा गया। उसे लगा कि वो पकड़ा जाएगा तो वो मौका वारदात से फरार हो जाता है। लेकिन पुलिस जब अनीता के, अनीता को तलाशती हुई गुलामुद्दीन के घर पहुंचती है तो वहां पर गुलामुद्दीन तो मिलता नहीं, लेकिन उसकी पत्नी मिलती है। पुलिस गुलामुद्दीन के बारे में पता करती है, उसका फ़ोन लगातार उसके बाद ऑफ जा रहा था तो पुलिस को शक हुआ। पुलिस ने गुलामुद्दीन की पत्नी को हिरासत में लिया और उससे पूछताछ करी। शुरुआत में जैसे हर बार कर किया जाता है कि अपराधी अपनी बात को टालता है कि मैंने ऐसा नहीं किया, मुझे नहीं पता, इस तरीके के बहाने बनाकर कहानी को पलटा जाता है। सेम वही चीज़ गुलामुद्दीन की पत्नी भी कर रही थी। लेकिन पुलिस ने जब सख्ती से पूछताछ करी तो उसकी पत्नी ने बताया कि छब्बीस अक्टूबर की सुबह अनीता रोजाना की तरह जब घर ब्यूटी पार्लर पहुंची थी तो उसके बाद गुलामुद्दीन के उसके पास फ़ोन गया और गुलामुद्दीन से मिलने के लिए अनीता गंगाना में उस घर में पहुंची जो गुलामुद्दीन का घर था। वहाँ पर गुलामुद्दीन को, गुलामुद्दीन ने अनीता, अनीता को और गुलामुद्दीन और उसकी पत्नी ने अनीता को शरबत पिलाया। शरबत में इन्होंने नशे की दवाई पिलाई जिससे अनीता बेहोश हो गई थी। बेहोशी के बाद इन लोगों ने पहले अनीता का कत्ल किया, उसके बाद उसके लाश के छः टुकड़े किए और उसे बड़ी सी पॉलीथीन में भर दिया। इतने ही नहीं, बड़ी सी पॉलीथीन में भरने के बाद इन लोगों ने उस लाश को गड्ढे में दफनाने के लिए रात भर का इंतज़ार किया। जब रात गहरी हो गई और आस पड़ोस के लोग सो चुके थे तो इन लोगों ने उन छः थैलियों को जिसमें अनीता की लाश को काट कर रखा था उसे उस दस फीट गहरे गड्ढे में डालकर उसके आसपास तकरीबन दर्जन भर इतर की शीशियाँ रख दी ताकि बदबू ना आए, और उसके बाद रातों रात उस गड्ढे को भर दिया। मगर सोचिए कि दस फीट गहरे गड्ढे को रात में ये लोग लाश डालकर भरते हैं, लेकिन किसी को कानों कान खबर नहीं पता चलती है। इसके बाद पुलिस ने, जब ये बात पुलिस को पता चली कि इसमें कहीं ना कहीं गुलामुद्दीन का हाथ है और गुलामुद्दीन ने इस पूरी वारदात को अंजाम दिया है, तो पुलिस उस वक्त इस पूरी तफ्तीश को करते हुए गुलामुद्दीन का पता लगाती है। लेकिन गुलामुद्दीन इतना शातिर था, वो बार बार अपना फ़ोन ऑफ कर रहा था। जो नंबर उसका यूज़ हो रहा था वो इस्तेमाल नहीं कर रहा था, वो जोधपुर में ही छोड़कर वो फरार हो गया था। पुलिस को किसी तरीके से उसका नया नंबर मिलता है, उस लोकेशन को, उस नंबर को ट्रेस किया जाता है, तो पहले लोकेशन अहमदाबाद मिलती है, फिर मुंबई। इसके बाद पुलिस तफ्तीश करती है। तफ्तीश करने के बाद अलग अलग एंगल से जांच करते हुए पुलिस आखिरकार इस पूरी वारदात में चार पाँच दिन पुलिस को चकमा देने के बाद जो गुलामुद्दीन है वो पकड़ा जाता है। हालांकि अभी तक अनीता की, जब तक हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तब तक अनीता का शव जो है वो मॉर्चुरी में ही था, उनका पोस्टमार्टम नहीं हुआ है और ना ही शव का अंतिम संस्कार हुआ है, क्योंकि परिवार की मांग है कि उन्हें एक करोड़ रुपए का मुआवजा और सरकारी नौकरी दी जाए। पुलिस ने काफ़ी कोशिश करी अनीता के परिवार को समझाने की, बात करने की, लेकिन अभी तक कोई भी नतीजा नहीं निकल पाया है। इस केस में जो भी अपडेट आएगी वो तो हम आपको ज़रूर बताएंगे, लेकिन आपको यहाँ मैं एक बात और बता दूं कि इस पूरे हत्याकांड को अंजाम देने के बाद गुलामुद्दीन ने पूरी प्लानिंग कर ली थी कि वो भारत छोड़कर नेपाल चला जाएगा। नेपाल जाकर ये भारत के कानून को चकमा देने की कोशिश कर रहा था। इसे लग रहा था कि नेपाल चला जाएगा तो कोई इसको पकड़ नहीं पाएगा, लेकिन इससे पहले कि ये नेपाल जा पाता, पुलिस की टीम मुंबई पहुंच जाती है और इसे गिरफ्तार कर लेती है। गिरफ्तारी के बाद इसे जोधपुर लाया जाता है और अब ये शख्स पुलिस की हिरासत में है। पुलिस ने इसे गिरफ्तार कर लिया है। इससे पूछताछ की जा रही है। पता लगाया जा रहा है कि इस हत्याकांड में इसका साथ किसने दिया, इसकी मदद किसने करी, क्योंकि इतने वक्त तक अगर ये छुप रहा था, वो भी इतने शातिराना तरीके से फेक आईडी के नाम पर, गफ्फार जो आईडी बनाई थी इसने गफ्फार के नाम से, उस आईडी पर छिप रहा था, तो इसकी मदद तो जाहिर सी बात है किसी न किसी ने की होगी। तो इसका मददगार कौन है, उस शख्स के बारे में भी पुलिस जानकारी जुटा रही है ताकि शख्स, उस शख्स को भी पुलिस गिरफ्तार करके जेल की सलाखों के पीछे भेज सके। इस पूरे हत्याकांड के ऊपर आपकी जो भी राय है, आपको जो भी कहना है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी देश और दुनिया की क्राइम की खबरों के लिए देखते रहिए crime Tak.